नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं भाई, ये अपना BA 1st SEMESTER और अपना पॉलिटिकल साइंस चल रहा था। पर डे हम एक से दो वीडियो डिस्कस कर रहे हैं और बहुत अच्छे प्रकार से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एग्जाम में हमारा एक भी क्वेश्चन बाहर ना जाए, चाहे एमसीक्यू आए चाहे थ्योरिकल क्यों ना आए, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छे प्रकार से पढ़ना है। पहले मैं आपको ओवरव्यू दूंगा, उसके बाद में इसके क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम, ठीक है। तो पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ, क्वेश्चन कौन सा है। क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन है यूनिट नंबर अपनी कौन सी सेवन स्टार्ट होने जा रही है और यूनिट नंबर सेवन का हम पढ़ने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस तक पहुंच चुके हैं। तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय की संरचना तथा क्षेत्राधिकार की विवेचना कीजिए, अथवा क्वेश्चन कि संविधान के संरक्षक के रूप में उच्चतम न्यायालय की भूमिका का परीक्षण दीजिएगा। तो देखो, बात करते हैं हम सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय को बहुत सारे नामों से पुकारते हैं। सर्वोच्च न्यायालय को सुप्रीम कोर्ट भी कहते हैं, है ना। सर्वोच्च न्यायालय को सर्व उच्चतम न्यायालय भी कहते हैं, उच्चतम न्यायालय भी कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट भी कहते हैं, है ना, और सर्वोच्च न्यायालय भी कहते हैं। तो ये सारे के सारे नामों से किसे पुकारा जाता है? सर्वोच्च न्यायालय को ही पुकारा जाता है। तो इसके बारे में हम देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले ओवरव्यू देखेंगे, जो कि हमें अगले जब थ्योरिकल पढ़ें तो बहुत अच्छी प्रकार से समझ में आए। तो मैंने सबसे पहले आपको ओवरव्यू यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। तो बात करते हैं, इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। <clears throat> तो इसको हम डिस्कस कर लेते हैं पहले। पहले हम इसके नाम को डिस्कस करते हैं। तो नाम भी हमने देखा था, ठीक है। देखो बात करते हैं, इसको सुप्रीम कोर्ट भी कहते हैं, एससी सुप्रीम कोर्ट, इसे हम सर्वोच्च न्यायालय भी कहते हैं और इसको उच्चतम न्यायालय भी कहा जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे, क्योंकि आपको पता है हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय है, जो न्यायपालिका है वो कैसी है? एकीकृत न्यायपालिका है। कैसी है? भारत में एकीकृत न्यायपालिका देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि भारत में एक ही न्यायपालिका है, क्योंकि सीरीज वाई क्रम से चलती रहती है। जो सर्वोच्च न्यायालय जो भी कानून बनाएगा संविधान के थ्रू, वो वो हाई कोर्ट भी राज्यों में, जो राज्य होंगे, राज्यों के हाई कोर्ट होंगे, वो भी उसी कानून को मानेंगे, और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होंगे वो भी किसको मानेंगे? वही कानून को मानेंगे जो सुप्रीम कोर्ट मान्यता देगा। उसी प्रकार से हम कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या होता है? न्यायपालिका में सबसे उच्च होता है। क्या होता है? सबसे उच्च होता है। तो हमारे भारत में कैसी न्यायपालिका है? तो आप कहोगे भारत में एकीकृत न्यायपालिका देखने को मिलती है, ठीक है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बनाता है, सभी का फॉलो कौन करते हैं? सभी का फॉलो हाई कोर्ट भी कहते हैं और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी करते हैं। तो इसीलिए हमारे भारत में एकीकृत न्यायपालिका देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं कौन से भाग में है, तो भाग आपको देखने को मिलेगा पांच। अनुच्छेद कौन सा है? एक सौ चौबीस से लेकर एक सौ सैंतालीस तक अनुच्छेद देखने को मिलता है। कौन सा? एक सौ चौबीस से लेकर एक सौ सैंतालीस तक आपको अनुच्छेद देखने को मिलेगा। अब बात करेंगे हमारा सुप्रीम कोर्ट आया कहाँ से, हमने इसे लिया कहाँ से। तो आपको हमारा जो संविधान, जो भारत सरकार अधिनियम था, भारत सरकार अधिनियम कौन सा? भारत सरकार अधिनियम, जिससे 250 प्लस अनुच्छेद लिए गए हैं, उसे कहते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935। इसके तहत हमने क्या बनाई थी? संघीय न्यायपालिका। क्योंकि जब आप पढ़ा होगा, एक था 1919 वाला, 1919 भारत सरकार अधिनियम 1919, जिसके तहत क्या था? प्रांतीय प्रांतीय न्यायपाल प्रांतीय न्यायपालिका थी। कौन सी थी? प्रांतीय। वहां पर प्रांतीय न्यायपालिका देखने को मिली थी। उसके बाद में क्या आई थी? उसके बाद में इसको हटा दिया गया था। उसके बाद कहाँ पर ला दी गई थी? केंद्र के थ्रू, भारत सरकार अधिनियम 1935 के थ्रू संघीय न्यायपालिका का गठन किया गया था 1935 के थ्रू। उसके इसी के प्रतिरूप को, जो संघीय न्यायपालिका है इसके ही प्रतिरूप को हम क्या कहते हैं? सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, ठीक है। और जो बात करते हैं हमने लिया कहाँ से, तो आप कहोगे हमने लिया है भारत सरकार अधिनियम 1935 से। और जो हमारी सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां जो हैं, है ना, वो कहाँ से हमने ली हैं, तो आप कहोगे वो हमने ली है यूएसए, मतलब अमेरिका से। कहाँ से? वो हमने ली है अमेरिका से। तो ये अपना थोड़ा सा याद करने की चीज़ें हैं जिन्हें याद करना है, ठीक है। अब बढ़ते हैं नीचे की ओर। <clears throat> जब हमारा संविधान बना था, जब हमारे संविधान का गठन हुआ था, उस समय सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या की बात करें तो हमारे मूल संविधान में, हमारे मूल संविधान में न्यायाधीशों की संख्या कितनी थी? तो एक तो हुआ करता था, कौन हुआ करता था? बात करते हैं जेसीयू, और बात करते हैं सात अन्य सदस्य हुआ करते थे, ठीक है, सात अन्य सदस्य हुआ करते थे, एक अध्यक्ष और सात अन्य कह सकते हैं अन्य न्यायाधीश, टोटल मिलाकर हुआ करते थे आठ न्यायाधीश। कितने? आठ न्यायाधीश थे मूल संविधान के अंतर्गत देखा जाए तो, ठीक है। उसके बाद संसद नए नए अधिनियम लाता रहा, पास करता रहा, पास करता रहा। उसी के थ्रू 2008 में, 2008 और 9 में इनकी संख्या एक तो अध्यक्ष हो गया और 30 अन्य न्यायाधीश यहाँ पर हो गए, और टोटल जो संख्या हो गई वो कितनी हो गई? 31 न्यायाधीश हो गए। अगर आपसे पूछे वर्तमान में कितने न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो आप कहोगे वो आपको देखने को मिलेंगे 31 न्यायाधीशों की ब्रांच आपको देख, ब्रांच, ब्रांच आपको देखने को मिल जाती है, जो कौन सा था? 2008 2009 की बात ये आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। ये तो हमने देखा किसके बारे में गठन जो आपको मिलेगा 124 वन में अनुच्छेद है ये आर्टिकल। अब बात करते हैं नियुक्ति, जो बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है वो कैसे होती है, तो वो होती है आर्टिकल 124 के 2 के अनुसार, ठीक है। तो ये कौन करता है? जो सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, उसके न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? पहले अध्यक्ष की बात करते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष जो होता है उसकी नियुक्ति कौन करता है? तो आपको उसकी नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति किसकी सलाह से करता है? तो वैसे आप कहोगे अगर न्यायाधीशों की सलाह पर, पहले जो हुआ करता था न्यायाधीशों की सलाह पर करता था, अगर बाई चांस अगर आपको ये ना दे।
बात करते हैं जो कॉलेजियम है, कॉलेजियम अगर ना देखो, कॉलेजियम क्या होता है? कॉलेजियम होता है एक सदस्य, एक अध्यक्ष प्लस चार अन्य सदस्य, एक अध्यक्ष होगा और चार अन्य न्यायाधीश होंगे, तो टोटल मिलाकर पांच न्यायाधीशों का एक कॉलेजियम बनता है। पांच न्यायाधीशों का एक कॉलेजियम बनता है और यही कॉलेजियम क्या करता है, राष्ट्रपति को राय देता है कि इन इनको क्या बनाया जाए, इसको न्यायाधीश बनाया जाए। तो इस प्रकार से इसी के थ्रू क्या होते हैं, फिर बाद में न्यायाधीशों की नियुक्ति होती रहता है। न्याय बात करते हैं जो जैसे होगा उसके थ्रू, ठीक है। अब बात करते हैं अगले। अभी इसी के थ्रू एक देखने को बीच में और मिला था कि भाई पहले तो बात हुई राष्ट्रपति न्यायाधीशों की सलाह से करता था, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के अध्यक्ष की नियुक्ति। उसके बाद में कॉलेजियम आ गया, टोटल पांच सदस्य हुआ करते थे, तो इनके द्वारा उसके बाद में अध्यक्ष की नियुक्ति होने लगी। उसके बाद में बीच में राज्यों ने एक संस्था निकाली जिसका नाम था एन जी ए सी। कौन सी थी? एन जी ए सी। इनकी फुल फॉर्म होती है नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमेटी। एक नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमेटी राज्यों के द्वारा गठन की गई थी ये, ठीक है। तो इसके द्वारा बहुत सारे राज्यों से आधे ज़्यादा राज्यों में पास हो गई। उसके बाद में, और ये कितने सदस्य थी? छह सदस्यों की कमेटी हुआ करती थी। बात करते हैं इसका हिंदी में नाम देखें तो राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। कौन सा? राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग आपको देखने को मिलता है, जो छह सदस्यीय था, जिसे हम एन जे सी ए सी कहते हैं, ठीक है। तो इसको क्या, जब ये आई तो ये क्या थी, ये बात करते हैं हमारे संविधान से अलग, संविधान से अलग राज्यों के द्वारा गठित की गई एक कमेटी थी। इसके थ्रू जुडिशरी सिस्टम को बनाया जाए। तो जैसे ही ये सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची, सुप्रीम कोर्ट ने इसे फिर खारिज कर दिया, इसे सिरे से ही नकार दिया कि ये संविधान के खिलाफ है। कैसी है ये? एक असम असंवैधानिक है, इसको हम लागू नहीं करेंगे। तो इसलिए नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमेटी जो थी उसको ध्वस्त कर दिया गया, इसको ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। तो अब भी जो न्यायाधीश की, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की जो नियुक्ति होती है वो किसके द्वारा होती है? आपको कॉलेजियम के द्वारा होती है। राष्ट्रपति को कॉलेजियम सलाह देता है, उसके बाद में अध्यक्ष की नियुक्ति हो जाती है, ठीक है। तो ये तो हमने बात की नियुक्ति के बारे में। अब बढ़ते हैं अगले के बारे में, हम देख लेते हैं योग्यता। योग्यता किसमें आपको 124 के तीन आर्टिकल में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, योग्यता के बारे में। तो योग्यता कौन सी? पहली बात तो भारत का नागरिक होना चाहिए, तो भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है। फिर बात करते हैं हाई कोर्ट, जो राज्यों में हाई कोर्ट होते हैं उनके न्यायाधीशों के पद पर कम से कम तक उसने पाँच वर्षों तक काम किया हो, चाहे एक से करे चाहे दस से करे, वो होना चाहिए पाँच वर्षों तक न्यायाधीश के पद पर सुप्रीम कोर्ट के अनुसार, ठीक है। और बात करते हैं अगर ये ना है तो वह हाई कोर्ट है ना, हाई कोर्ट के न्यायाधीश के पद में पाँच वर्ष तक कार्य कर रखा हो, या फिर हाई कोर्ट अगर पाँच वर्ष तक कार्य ना किया हो, न्यायाधीश ना हो, वो अगर हाई कोर्ट का वकील भी है, हाई कोर्ट का वकील भी है और वह दस वर्षों तक कार्य किया है उसने, तो क्या बन जाएगा? तो वह अध्यक्ष बन सकता है, ठीक है। उसके बाद करें, अगर ये भी वरीयता नहीं है, ये भी वरीयता नहीं है, ये भी वरीयता नहीं है, तो वरीयता ये होनी चाहिए। फिर राष्ट्रपति की दृष्टि में कैसा होना चाहिए? विधिवेता, मतलब विधि को जानने वाला, बहुत ही जानकार। राष्ट्रपति की दृष्टि में अगर आ गया तो उसे भी वह बना सकते हैं अध्यक्ष, ठीक है। अब बढ़ते हैं ऊपर की ओर। अब बात कर लेते हैं हम शपथ के बारे में। सर्वोच्च न्यायालय के अध्यक्ष जो न्यायाधीश होते हैं उनकी शपथ के बारे में। तो शपथ का प्रावधान किसमें है? 124 के 6 आर्टिकल में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। और शपथ कौन दिलाएंगे? शपथ दिलाएंगे राष्ट्रपति, ठीक है भाई। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जो होंगे उनको शपथ कौन दिलाएंगे? उनको शपथ दिलाएंगे कौन? राष्ट्रपति। अब उसके कार्यकाल के बारे में बात कर लेते हैं। तो कार्यकाल न्यूनतम तो ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि जब तैयार होंगे तो कम से कम वो वैसे अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं पैंसठ वर्ष की आयु तक वह रह सकते हैं। कितनी? पैंसठ वर्ष की आयु तक कार्यभार संभाल सकते हैं, उसके बाद उनको रिटायरमेंट कर दिया जाता है। बात करते हैं त्याग पत्र। त्याग पत्र किसे देगा? तो त्याग पत्र देंगे किसके लिए? राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति ही शपथ दिलाएंगे, राष्ट्रपति ही नियुक्ति करेंगे और राष्ट्रपति को ही त्याग पत्र देंगे, ठीक है। अगले बात करते हैं हटाना, हम कैसे हटा सकते हैं, ठीक है। सीजेआई के लिए हम कैसे हटा सकते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं साबित कदाचार। साबित कदाचार मतलब आप साबित कर सको। क्या साबित कर सको? भ्रष्टाचार। अगर वह भ्रष्टाचार में लीन है या देशद्रोही बन चुका है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? साबित कदाचार के अनुसार भी जस्टिस को हटा सकते हैं, मतलब सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष को हटा सकते हैं, ठीक है। या असमर्थता पाई जाए उसके अंदर, या वह सुप्रीम कोर्ट के लायक मतलब न्यायाधीश बनने के लायक ना हो और उसको बना दिया गया है, तो भी उसकी असमर्थता पाने के बाद भी इसको हटाया जा सकता है। अब ये हटेगा कौन से आर्टिकल में? तो आपको 124 के आर्टिकल 5 और 6 के थ्रू हटाया जाएगा। कैसे हटेगा? तो संसद इसको हटा सकती है। इसे हटा कौन सकता है? अब राष्ट्रपति नहीं हटाएगा, हटाएगा कौन? तो हटाएगा संसद के थ्रू इसको हटाया जाएगा। कैसे हटाएगा? लोकसभा में अगर इसको पास किया जाता है तो कम से कम 100 सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए लोकसभा के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को हटाने के लिए, ठीक है। तो कितने? तो आपको के 100 सदस्यों के 100 सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए लोकसभा में। अगर वह राज्यसभा में पास करते हैं, राज्यसभा में पास करवाना है तो 50 हस्ताक्षर चाहिए राज्यसभा के लोगों के। अगर ये हस्ताक्षर मिल जाते हैं उसके बाद में टोटल लोकसभा और बात करते हैं लोकसभा और राज्यसभा दोनों विशिष्ट बहुमत के साथ, मतलब 2/3 बहुमत के साथ अगर पास कर देते हैं, उसके बाद राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर देते हैं, मंजूरी देते हैं, तो उसको हटा दिया जाएगा अध्यक्ष के लिए। तो ये होती है उसको हटाने की प्रोसेस, ठीक है।
क्या या तो वो भ्रष्टाचार में लीन हो, बात करते हैं साबित कदाचार हो जाए, या फिर असमर्थता पाई जाए, या फिर ऐसा कुछ देखने को मिले, उसके बाद संसद क्या करेगी, लोकसभा राज्यसभा में को बात करें प्रस्ताव करवाएगी, पास करवाएगी। तो लोकसभा में पास होने के लिए कम से कम चाहिए सौ सदस्य और राज्यसभा में चाहिए पचास सदस्य। उसके बाद में दोनों मिलकर लोकसभा और राज्यसभा पास करेंगे, किससे, विशिष्ट बहुमत के साथ पास कर देंगे। उसके बाद राष्ट्रपति हस्ताक्षर कर देंगे, तो वहां पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटा दिया जाएगा, मतलब सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष को फिर हटा दिया जाएगा। ठीक है, अगली बात करते हैं। अब ऐसा कोई व्यक्ति हटाया गया है क्या? अभी तक ऐसा कोई व्यक्ति नहीं हटाया गया है। हाँ, प्रस्ताव जरूर लाया गया था। प्रस्ताव कौन थे? बी रामास्वामी के खिलाफ ये प्रस्ताव लाया गया था। ठीक है, मगर ये प्रस्ताव पास नहीं हो पाया था, उसके बाद में इन्हें नहीं हटाया गया। तो ऐसा कोई अभी तक हमारे भारत में नहीं बना है जिसको बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटाया जाए या कोई। ठीक है, अगली बात करते हैं। अब बात कर लेते हैं वेतन के बारे में। तो ये वर्तमान के वेतन हैं, मैंने पुराने नहीं उठाए क्योंकि इंपॉर्टेंट जो होते हैं वो रियल वाले ही होते हैं जो वर्तमान में चलता है। तो बात करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जो उसका मूल अध्यक्ष होता है, उसका वेतन कितना होता है? तो दो लाख अस्सी हज़ार होता है। कितना? दो लाख अस्सी हज़ार है वर्तमान में। बात करते हैं अन्य न्यायाधीश जो होते हैं उनका कितना है? तो आपको ढाई लाख के ढाई लाख जो है वो अन्य न्यायाधीशों का वेतन होता है। ठीक है, अब बात करते हैं कुछ अन्य तथ्यों के बारे में। ठीक है, तदर्थ न्यायाधीश की बात करते हैं। तदर्थ न्यायाधीश क्या कहलाते हैं? तदर्थ न्यायाधीश, ये आर्टिकल 127 में आपको देखने को मिलेगा, तदर्थ न्यायाधीश। अब जैसे गणपूर्ति, क्योंकि आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बैठाई जाती है तो उसकी भी कोरम होती है, उसको कहते हैं गणपूर्ति यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि जब आप लोकसभा राज्यसभा बैठोगे तो वहाँ पर तो कोरम कहलाएगा, मगर जब आप गण जब आप बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट में बैठोगे तो इसे गणपूर्ति कहते हैं। तो गणपूर्ति के लिए जो वैल्यू होती है न्यायाधीशों की, कितने इतने न्यायाधीश बैठेंगे तभी ही कार्यवाही चालू होगी। तो वही होता है, अगर न्यायाधीश की न्यायाधीश कम है, न्यायाधीश कम है और हमें कार्यवाही चलानी है, क्योंकि जब तक गणपूर्ति नहीं होगी कार्यवाही कर नहीं सकते, तो उसके बाद में अगर न्यायाधीश कम है तो हम उन्हें कहाँ से, हम हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को गणपूर्ति पूरी करने के लिए हाई कोर्ट के न्यायाधीश से नियुक्ति करेंगे और वो कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में बैठेगा, गणपूर्ति का अध्यक्ष बनेगा, उसके बाद में कार्यवाही चालू होगी। तो ये होता है तुम्हारा तदर्थ न्यायाधीश। ठीक है, अब बात करते हैं सेवानिवृत्ति न्यायाधीश क्या होता है। अब ये सेवानिवृत्त जो पैंसठ वर्ष की आयु में रिटायरमेंट हो चुके हैं, अगर बाई चांस सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की संख्या कम है तो उसे पूरा करने के लिए हम कहाँ से बुलाएंगे, जो बात करते हैं रिटायरमेंट हो चुके हैं तो हम उनको भी बुला सकते हैं जो उसके लायक हों। ठीक है, तो ये आर्टिकल 128 के थ्रू आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं न्यायाधीश की, जो बात करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उसकी जो शक्तियां हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो इसकी शक्ति क्या क्या है सुप्रीम कोर्ट के अध्यक्ष की, तो बात करते हैं मूलाधि।
मूलाधिकारिता। अब ये मूल अधिकारिता क्या होता है? मूल अधिकारिता आप सब जानते हो, मूल अधिकारिता है क्या, क्योंकि इस पूरे संविधान को कौन चला रहा है अभी, पूरे संविधान को कौन चला रहा है, तो आपको सुप्रीम कोर्ट ही चला रहा है, ठीक है। तो मूल अधिकार उसके सारे के सारे यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में रिट आपको मिलेगी, रिट आपको मूल अधिकार के थ्रू रिट डाली जाती है अनुच्छेद आर्टिकल बत्तीस में पांच प्रकार की रिटें पेश की जाती हैं, तो ये भी अधिकार किसको है, सर्वोच्च न्यायालय को है। अभिलेख न्यायाधीश की बात करते हैं, क्योंकि कोई भी चीज़ लिख देगा अगर वह कानून बन गया सर्वोच्च न्यायालय के थ्रू, तो जितने भी तुम्हारे हाई कोर्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हैं, सबको कौन करेगा, सब लागू करेंगे वही अभिलेख जो कि सुप्रीम कोर्ट में लिख चुका है, ठीक है, जो कानून बन चुका है उसका सभी लोग पालन करेंगे, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, क्योंकि ऊपर तो कोई है नहीं सर्वोच्च न्यायालय से, तो जितने नीचे नीचे कानून है तो वो सारे के सारे उसी कानून को फॉलो करेंगे, वो किसमें, एक सौ उनतीस आर्टिकल में। वही बात करते हैं अपीलीय न्यायालय, तो अपीलीय न्यायालय क्या है, अपील कर सकते हो, वही यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बात करते हैं सलाहकारी अधिकारी, जो है सलाहकारी अधिकारी आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे आपको पांच पीठ बनाई गई है, ये एक सौ तैंतालीस के थ्रू आपको पांच पीठ देखने को मिल जाती है। वही बात करते हैं न्याय के पुनरावलोकन की बात करते हैं। पुनरावलोकन मतलब बात करते हैं जब कोई सुप्रीम कोर्ट बात करते हैं, पहले कह रही थी कि प्रस्तावना में संशोधन नहीं होगा, उसके बाद में डायरेक्ट फिर कहने लगी ठीक है प्रस्तावना पर आप जब बात करते हैं केशवानंद भारती वाद उन्नीस सौ तिहत्तर जब आता है उसके थ्रू क्या कह, क्या कहती है कि हाँ भाई संविधान के प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है। तो वही है, अगर सुप्रीम कोर्ट कोई भी बात करते हैं कानून पास करती है, उसकी नज़रों में दोबारा कुछ समय के बाद गलत लगता है तो उस पर वो पुनरावलोकन मतलब पुनर्विचार कर सकती है। तो वही है न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक है। उसके बाद करते हैं शक्ति, संविधान व्याख्याता, मतलब संविधान की व्याख्या करने का भी अधिकार किसके पास है, सुप्रीम कोर्ट के ही पास है। और बात करते हैं संविधान का जो संरक्षक है वो भी कौन है, सुप्रीम कोर्ट ही है। तो ये हमने देखा ओवरव्यू इसके बारे में, ठीक है। तो इसका क्या करेंगे आप सभी लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, थोड़ा छोटा करता हूँ, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं फिर इसके क्वेश्चन की ओर। तो ये तो अपना ओवरव्यू हो गया, ठीक है, इसको अच्छी प्रकार से आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब देखेंगे क्वेश्चन के लिए। तो क्वेश्चन अब आपको अच्छी प्रकार समझ में आएगा क्योंकि हमने ओवरव्यू इसका पढ़ लिया, ठीक है। जब ओवरव्यू पढ़ लिया तो इस क्वेश्चन आराम समझ में आने वाला है। अब देखेंगे भारत में सर्वोच्च न्यायालय की संरचना, क्षेत्राधिकार और इसकी विवेचना हम वैसे कर चुके हैं, है ना, हमने पूरा की पूरा यहाँ पर कर लिया, ये देखो। तो इसको हम पढ़ेंगे अब किसमें, डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जो कि डिटेल में अच्छी प्रकार समझ में आया हमारे लिए। तो बात करते हैं अथवा, तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय के कार्यों, शक्तियों का परीक्षण कीजिएगा, मतलब इसके बारे में बताना है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर।
उत्तर देख लेते हैं। किसी शासन की श्रेष्ठता जांचने के लिए उसकी न्याय व्यवस्था की निपुणता से बढ़कर कोई अन्य कसौटी नहीं है। कि सबसे बड़ी न्याय व्यवस्था कौन सी भी सुप्रीम कोर्ट ही है। अगर सुप्रीम कोर्ट इसका अच्छा है, है ना, तो वह क्या है, देश भी अच्छा होगा, उसकी कानून व्यवस्था भी अच्छी होगी। तो वही बात किसने की है, लॉर्ड ब्राइस ने की है। उसके बाद करते हैं, न्याय विभाग के अभाव में एक सभ्य राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती। ये किसने कहा है, ये क्या है, गवर्नर ने, बिल्कुल सही है। जब तक राज्य में न्याय न्याय विभाग का अभाव होगा तब तक वहां पर बात करते हैं आ, कोई भी कानून है वो अच्छे प्रकार से लागू नहीं हो पाएगा। अगले बात करते हैं संघीय व्यवस्था के विपरीत भारत में एकल न्याय न्याय की व्यवस्था के बारे में है। संघीय व्यवस्था की विपरीत भारत में, संघीय व्यवस्था के विपरीत भारत में एकल न्यायिक व्यवस्था, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, एकीकृत न्याय व्यवस्था भारत में पाई जाती है। इसे न्यायपालिका की एकीकृत रूप भी कहा जाता है। संघीय अधिनियम 1935 के अंतर्गत भारत में संघीय न्याय न्यायालय स्थापित किया गया था, पर इस समय भारत का संघीय न्यायालय सर्वोच्च न्यायाधीश नहीं था, सर्वोच्च न्यायालय नहीं था, क्योंकि इस संघीय न्यायालय के विरुद्ध लंदन में स्थित प्रिवी काउंसिल की न्यायिक समिति में अपील की जा सकती थी, परंतु वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय ही सर्वोच्च है, कोई परिसीमित शक्ति इसके ऊपर नहीं है। ठीक है, क्योंकि जब जब ठीक जब बात करते हैं भारत सरकार ने 1935 आया था, उस समय किसके अंडर में काम कर रहे थे, हम काम कर रहे थे ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत में। तो हमसे ऊपर भी एक के बात करते हैं केंद्र तो था ही था संघ में, उसके बाद में कहाँ पर ब्रिटेन में भी प्रिवी काउंसिल हुआ करता था जो उच्च हुआ करता था, मगर अब हमारे अब हम पर किसी का अधिकार नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट सबसे उच्च हुआ है। ठीक है, अगले बात करते हैं उच्चतम न्यायालय की स्थापना तथा गठन के बारे में। तो संविधान द्वारा 1950 में उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश तथा सात अन्य न्यायाधीश की संख्या निश्चित की गई थी। तो हमने पहले ही बता रखा है कि 1950 मूल संविधान बना था, लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 में। उस समय की बात करते हैं एक न्यायाधीश और बात करते हैं सात अन्य न्यायाधीश, टोटल आठ न्यायाधीशों की ब्रांच हुआ करती थी। उसके बाद में क्या हुआ, जिसे संसद आवश्यकता अनुसार बढ़ाती गई। बाकी आपको ये कुछ भी याद नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी याद नहीं करना है, यहाँ पर सब बेकार की बातें हैं, आपको सीधे याद करना है। फिर 2008 और 2009, कौन सा 2008 2009 में क्या हुआ, फिर इसकी ब्रांच बढ़ाकर एक प्लस तीस बराबर कितनी कर दी गई, इकतीस कर दी गई, तो वर्तमान में इकतीस हैं। बस इतना याद करना है आपके लिए। अगले बात करते हैं नियुक्ति के बारे में।
तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के समय वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के ऐसे न्यायाधीश जिनसे वह परामर्श लेना उचित समझता है, परामर्श ले सकता है। या तो वह बात करते हैं, अभी हमने देखा ही था, है ना। अगले बात करते हैं योग्यताएं के बारे में बात कर लेते हैं। योग्यताएं क्या क्या होनी चाहिए? तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए निम्न योग्यताएं होनी चाहिए। वह भारत का नागरिक को हमने बिल्कुल पढ़ा था। पाँच वर्ष तक एक या एक से अधिक उच्चतम न्यायालय, मतलब हाई कोर्ट की बात कर रहा है, उच्चतम न्यायालय में लगातार न्यायाधीश के पद पर काम करता हो, बिल्कुल सही है। या लगातार होना चाहिए, वो भी कैसा लगातार, ऐसा नहीं कि एक साल बैठ गया फिर पाँच साल के बाद फिर आ रहा है फिर बैठ गया, ऐसा ना होना चाहिए, लगातार होना चाहिए, ठीक है। कम से कम दस वर्षों तक लगातार एक या एक से अधिक उच्च न्यायालय में क्या हो, अधिवक्ता मतलब वकील के रूप में काम करता हो, ठीक है, वकील के रूप में काम करता हो। या तो राष्ट्रपति की राय में वह कोई विशिष्ट विधेयकता अधिवक्ता हो, मतलब सॉरी विधिवेत्ता हो, मतलब विधि का जानने वाला। अगर राष्ट्रपति की नज़रों में है कि बहुत विधिवेत्ता है, बहुत अच्छी विधिवेत्ता है, ये ये देश के कानून व्यवस्था को चला सकता है, तो वो राष्ट्रपति उसको चुन सकता है, ये राष्ट्रपति को अधिकार है, ठीक है। अब बात करते हैं हम कार्यकाल के बारे में, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश की नियुक्ति के उपरांत पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर कार्यरत रहते हैं। इससे पूर्व वह स्वयं त्यागपत्र देकर पद से हट सकते हैं। कदाचार एवं कदाचार, मैंने कहा ना, कदाचार अथवा असमर्थता के कारण संसद महाभियोग पारित कर न्यायाधीशों को पदच्युत कर सकती है। यह महाभियोग संसद द्वारा लगाया तथा सिद्ध किया जाता है। महाभियोग सिद्ध होने पर राष्ट्रपति को न्यायाधीश पद से हटने का अधिकार प्राप्त हो जाता है, ठीक है। वो हमने देखा था कि लोकसभा में सौ और राज्यसभा में पचास। अगले बात करते हैं, और विशिष्ट बहुमत के साथ पास हो जाए बाद में उसका राष्ट्रपति हस्ताक्षर कर दे तो चीफ जस्टिस गए। फिर अगले बात करते हैं वेतन तथा भत्तों के बारे में बात कर लेते हैं। तो वेतन भत्ते बाकी आपको यहाँ पर कुछ भी याद नहीं करना है, सब बेकार की बातें हैं। वेतन और भत्ते यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है। आपको डायरेक्ट याद करना है वेतन क्या मिलेगा, सीधे आप याद करो वेतन क्या मिलेगा। वेतन बात करते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात कर लेते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की बात कर लेते हैं तो उसका कितना है, दो लाख अस्सी हज़ार है, दो लाख अस्सी हज़ार है। और जो अन्य न्यायाधीश हैं उसका कितना है, ढाई लाख है, ठीक है। तो बस इतना आपको याद कर लो, बाकी आपको कुछ याद नहीं करना। अगले बात कर लेते हैं फिर, तो न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में बात कर लेते हैं। कौन से न्यायाधीशों की नियुक्तियां? तो न्यायाधीशों की स्वतंत्रता को सुरक्षित रखने के लिए, न्यायाधीशों की स्वतंत्रता को सुरक्षित रखने के लिए न्यायाधीशों के समस्त न्यायिक कार्यों एवं निर्णयों को आलोचना से मुक्त रखा गया है। तथापि न्यायालय के किसी निर्णय तथा अथवा न्यायाधीश की किसी समिति की वैक्षणिक दृष्टि से आलोचना की जा सकती है। न्यायाधीशों पर पक्षपात का आरोप नहीं लगाया जा सकता। संसद के द्वारा भी महाभियोग प्रस्ताव का पर विचार करने के अतिरिक्त अन्य किसी समय पर न्यायाधीश के आचरण का विचार नहीं किया जा सकता, मतलब अन्य कहीं नहीं कर सकते, संसद के अंदर कर सकते हो, ठीक है। अगली बात करते हैं उच्च न्यायालय के हम क्षेत्राधिकार के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार। तो भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के व्यापक क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं, क्योंकि ये पूरे भारत की बात कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक कि विश्व के अन्य सभी सर्वोच्च न्यायालय को शायद ही इतना व्यापक क्षेत्राधिकार प्राप्त हो। इसके क्षेत्राधिकार की निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत रखा गया है, क्योंकि इसका क्षेत्राधिकार क्या है, अपार है। जितना भारत के अंतर्गत जहां जहां तक कानून व्यवस्था लागू करेगा वो कौन करेगा, सुप्रीम कोर्ट ही करेगा। अगली बात करते हैं अभिलेखीय क्षेत्राधिकार के बारे में बात करते हैं। अभिलेख न्यायालय के सभी कृत्य तथा कार्यवाहियां सदैव के लिए यादगार एवं प्रमाण के रूप में सुरक्षित रखी जाती हैं। इन अभिलेखों की पवित्रता पर ना तो उंगली उठाई जा सकती है, ना ही कोई न्यायालय इन लेखों, इन अभिलेखों के विरुद्ध जा, विरुद्ध जा सकता है। यद्यपि वह स्वयं अभिलेख न्यायालय अपने अभिलेख अपील संबंध बात करते हैं लिपि संबंध भूलों को सुधार कर सकता है, मतलब सर्वोच्च न्यायालय खुद ही, वही हमने देखा था ना पुनर्वलोकन, वही है ये। तो बात करते हैं अभिलेख न्यायालय का एक दृष्टि से भी महत्व है कि वह अपनी अवमानना के लिए दंड देने, बात दंड देने की शक्ति रखता है जो उसे संविधान द्वारा प्राप्त है। न्यायालय अवमानना के लिए छः महीने की सजा और दो हजार का जुर्माना और दोनों किए जा सकते। अगर आप न्यायालय की अवमानना कर रहे हो, न्यायालय का अवमानना मतलब सर्वोच्च न्यायालय की अगर आप कोई का निंदा कर रहे हो तो आपके लिए छः महीने की सजा तथा दो हजार रुपये का जुर्माना भी आपके ऊपर लगाया जा सकता है। तो बात करते हैं प्रारंभिक क्षेत्राधिकार अनुच्छेद 131 के बारे में बात कर लेते हैं। तो अनुच्छेद एक सौ इकतीस के अनुसार निम्नलिखित विवादों के संबंध में उच्चतम न्यायालय के न्यायिक प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं। प्रारंभिक क्षेत्राधिकार को ध्यान की दृष्टि से दो शीर्षकों में व्यक्त किया जाता है। पहली बात करते हैं संघीय क्षेत्राधिकार, दूसरा है लेख क्षेत्राधिकार। सबसे पहले देखेंगे संघीय क्षेत्राधिकार के बारे में। तो संविधान के अनुच्छेद 131 में निम्न प्रकारों के बीच किसी विवाद में उच्चतम न्यायालय को प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्राप्त है। जैसे संघ तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच विवाद हो रहा है तो भैया सुप्रीम कोर्ट इसमें हस्तक्षेप, सुप्रीम कोर्ट के पास वो कहाँ पहुंचेगा, पहुंच जाएगा भी इसका विवाद, ठीक है, मामला। अगले बात करते हैं संघ अथवा कोई राज्य एक या एक और एक या एक से अधिक राज्यों के बीच अगर विवाद हो तब भी कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत। दो या दो से अधिक राज्यों के विवाद तब भी कहाँ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के पास। और जो नदियां विवाद हैं, नदियां विवाद यहाँ पर देखने को नहीं मिलती हैं, नदियां विवाद यहाँ पर देखने को नहीं मिलती हैं। इसके लिए अलग से चीफ जस्टिस बात करते हैं, अलग से कानून संहिता बनाई गई है। अगले बात करते हैं व्यक्तियों, समुदायों तथा स्थानीय निकायों से संबंधित विवादों में सर्वोच्च न्यायालय को प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्राप्त है, ठीक है, व्यक्तिगत समुदाय वगैरह है, इनकी बात कर रहा है निकायों में। अगली बात करते हैं लेख क्षेत्राधिकार के बारे में बात कर लेते हैं। संविधान के मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए यह अधिकार उच्चतम और उच्च दोनों न्यायालयों को प्राप्त है। मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के विरुद्ध उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है। इस अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उच्चतम न्यायालय को विस्तृत क्षेत्राधिकार प्राप्त है। इसके लिए वह न केवल बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेक्षा, प्रति प्रतिषेध की जो पांच रिटें होती हैं वही बात कर रहा है, प्रकृति के लेख ही जारी कर सकता है, बल्कि अन्य निर्देश तथा आदेश भी जारी वह कर सकता है। अब बात कर लेते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार के बारे में। तो सर्वोच्च न्यायालय देश का सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय है, अर्थात उसे देश के राज्यों के उच्चतम न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार है। अपीलीय क्षेत्राधिकारों को निम्नलिखित चार वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। पहले बात करते हैं संवैधानिक मामले। तो अनुच्छेद 132 के वन के अनुसार यदि उच्च न्यायालय यह प्रमाणित कर दे कि विवाद में विधि की व्याख्या की आवश्यकता है तो भारत के राज्य क्षेत्र में से किसी भी उच्च न्यायालय के दंड अथवा दीवानी संबंधी निर्णय, आज्ञप्ति और या अंतिम आदेश के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय के पुनर्विचार की प्रार्थना प्रस्तुत की जाती है। मतलब सर्वोच्च न्यायालय पुनर्विचार भी इस पर कर सकता है। बात करते हैं आर्टिकल 132 का दो के अनुसार यदि उच्च न्यायालय ने ऐसा प्रमाण पत्र देना अस्वीकार कर दिया है कर दिया हो और सर्वोच्च न्यायालय यह अनुभव करता हो कि असंवैधानिक विवाद में संविधान संबंधी विधि का कोई प्रश्न निहित है तो अपील की विशिष्ट विशेष अनुमति प्रदान कर सकता है। जब उच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय विशेष अपील की अनुमति नहीं प्रदान करता है तो संबंधित पक्ष इस आधार पर अपील कर सकता है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा संविधान संबंधी विधि की लागत व्यवस्था की गई है। नवीन अधिकारों पर भी सर्वोच्च न्यायालय विशेष अनुमति देता है। इस प्रकार संविधान की व्याख्या करने की अंतिम सत्ता सर्वोच्च न्यायालय में निहित होगी। अगले बात करते हैं दीवानी मामलों के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं संविधान की मूल मूल व्यवस्था अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के केवल उन्हीं दीवानी मामलों को अपील की जा सकती है जिनका संबंध बीस हजार की राशि बीस हजार की धनराशि से हो, जो कौन से उन्नीस सौ सत्तर में संसद में अधिवेशन द्वारा यह धनराशि एक लाख कर दी गई कर दी, परंतु विधि आयोग द्वारा यह राशि घटाने का सुझाव दिया गया। परिणाम स्वरूप तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया, इसमें धन संबंधी सीमा हटा दी गई। उन्नीस बात करते हैं अनुच्छेद 133 अनुच्छेद में वर्णित है कि दीवानी मामलों के उच्चतम न्यायालय के विरुद्ध न्याय उच्चतम न्यायालय में अपील की जा सकती है। उच्च यदि उच्च न्यायालय द्वारा तय हो जाए कि वह इस विवाद में विधि की व्याख्या संबंधी सारभूत प्रश्न है तो वह आप जा सकते हो दीवानी मामले को भी लेकर। अगले बात करते हैं फौजदारी मामले। अब कोई सीमा इसके अंतर्गत नहीं है।
फौजदारी मामले, फौजदारी विवादों में उच्च न्यायालय के निर्णयों की अपील निम्न परिस्थितियों में की जा सकती है। पहली, उच्च न्यायालय में अपील प्रस्तुत होने पर किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति की उन्मुक्ति का आदेश रद्द कर उसे मृत्युदंड दे दिया गया हो तो वह सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत जा सकता है। उच्चतम न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय में अभियोग विचारार्थ अथवा अपने पास मंगवा कर अभियुक्ति को मृत्युदंड दिया गया हो तब भी जा सकता है। उच्च न्यायालय यह प्रमाणित कर दे कि विवाद सर्वोच्च न्यायालय द्वारा विचार के योग्य है तब भी यह सुप्रीम कोर्ट में जा सकता है। विशिष्ट पुनर्विचार के बारे में बात कर लेते हैं। यद्यपि संविधान के अनुच्छेद 132 से 134 तक उच्च न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय की अपील की व्यवस्था है, फिर भी कुछ मामलों में ऐसे हो सकते हैं कि जिसमें सशस्त्र सेना के संबंध कानून की अपील स्थानीय न्यायालय के निर्णय, न्यायालय इस अधिकार का उपयोग केवल अपवादपूर्ण परिस्थितियों में ही कर सकता है। अगले बात करते हैं, हम बात करते हैं परामर्शदात्री क्षेत्राधिकार के बारे में। संविधान के सर्वोच्च न्यायालय को परामर्श संबंधी अधिकार प्राप्त है, ये मिलेगा आर्टिकल 143 के वन में। के अनुसार राष्ट्रपति यदि यह अनुभव करे कि सर्व सार्वजनिक महत्व महत्व की कोई विधि या तत्व संबंधी प्रश्न उत्पन्न हो या होने की संभावना हो और उसके विषय में सर्वोच्च न्यायालय की समाप्ति प्राप्त करना कष्टकर है तो उक्त प्रश्न को न्यायालय के पास संपत्ति सम्मति सम्मति प्राप्त करने में प्रयोजन से भेज सकता है। न्यायालय को परामर्श देने, परामर्श देना संवैधानिक अनिवार्य है। अब वही हमने देखा था, हमने पांच जो पीठ की बात करते हैं, पांच न्यायाधीशों की पीठ बिठाई जाएगी, उसके तहत क्या होगा, एक अध्यक्ष होगा, चार अन्य अध्यक्ष होंगे, उसके थ्रू क्या हो जाएगा, ये पांचों फिर क्या करेंगे, राष्ट्रपति को सलाह देंगे। वो राष्ट्रपति को सलाह कौन से अनुच्छेद में, एक सौ तैंतालीस के वन के अनुच्छेद में देंगे, जिसके तहत अगर ये परामर्श ऐसे नहीं कि जो न्यायाधीश परामर्श देंगे वो राष्ट्रपति मानने के लिए बाध्य होगा, राष्ट्रपति मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है, वो इसकी मर्जी होगी। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं, हम बात करते हैं सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में वृद्धि के बारे में। तो अनुच्छेद 138 के द्वारा संसद को अधिकार दिया गया है कि विधि द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में वृद्धि कर सकती है। भारत सरकार तथा राज्य सरकार किसी भी विषय पर समझौता कर इस मामले को सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में देने का निर्णय कर सकती है। संसद विधि द्वारा मौलिक अधिकार के भिन्न अन्य विषयों को सर्वोच्च न्यायालय के आदेश, निर्देश तथा लेख जारी करने का अधिकार भी दे सकती है। ठीक है, अगली बात करते हैं, हम बात करते हैं पुनर्विचार शक्ति, जो हमने आर्टिकल एक सौ सैंतीस में देखी थी, जो निर्णय लेकर भी दोबारा विचार कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। बात करते हैं आर्टिकल एक सौ सैंतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों, अपीलों के आदेश को पुनर्विचार करने का अधिकार है। यदि सर्वोच्च न्यायालय को यह संदेश हो कि, यह संदेह हो कि निर्णय से किसी पक्ष के साथ अन्याय हुआ है तो कोई नवीन तथ्य प्रकाश में आया है तो आवश्यकता अनुसार पुनः सर्वोच्च न्यायालय अपने निर्णयों पर विचार कर सकता है। अगली बात करते हैं संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय। संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय। संविधान द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के संरक्षक का कार्य सौंपा गया है। इसका अर्थ है कि सर्वोच्च न्यायालय को कानूनों का वैधता की जांच करने का अधिकार होता है। अनुच्छेद एक सौ इकतीस अनुच्छेद इकतीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को संघीय तथा राज्य सरकारों द्वारा निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार है। अतः यदि संघीय संसद या राज्य विधानमंडल विधान संविधान की अतिक्रमण करते हैं या मौलिक अधिकारों के विरुद्ध कानून बनाते हैं तो सर्वोच्च न्यायालय उस कानून को अवैध घोषित कर सकता है। यह न्यायालय, यह न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति है। ये क्या है? यह न्याय पुनरावलोकन की शक्ति है। ई एस कॉर्बिन के शब्दों में न्यायिक पुनरावलोकन के अर्थ न्यायालयों की उस शक्ति से है जो उन्हें अपने न्याय क्षेत्र के अंतर्गत लागू होने वाले व्यवसायिका के कानूनों को वैधानिकता का निर्णय देने के संबंध में तथा कानूनों को लागू करने के संबंध में प्राप्त है, जिन्हें वे अवैध या व्यर्थ समझते हैं। तो ये हमारा था सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। तो आप नीचे भी एक बार नीचे की कहानी को पढ़ लें, क्योंकि नीचे की कहानी क्यों मैं लेकर आया, क्योंकि इसी लेकर आया, क्योंकि इसमें बहुत सारी जानकारी एक्स्ट्रा पॉइंट आपको देख, एक्स्ट्रा पॉइंट देखने को मिलेंगे जो आपकी माइंड से गुजरेंगे दस से पंद्रह बार और सारी की चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, ठीक है। तो ऊपर तो आपको वो तो रामबाण है, मगर नीचे वाली चीज़ एक से दो बार आपको पढ़ने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब तक आप नहीं पढ़ोगे थ्योरिकल नहीं लिख पाओगे, ठीक है। और बाकी एमसीक्यू तो आपको ऊपर वाले में सारा की सारा फंसी जाएगा इसमें से, ठीक है। एमसीक्यू आपका सारा की सारा यहीं मिल जाएगा, एमसीक्यू जो होगा वो सारा की सारा आपको यहीं मिल जाएगा, मगर जो थ्योरिकल होगा वो आपको कहाँ से लेना पड़ेगा, वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है, पूरा की पूरा। तो ये अपना सुप्रीम कोर्ट का एक ओवरव्यू है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, अच्छी प्रकार से इसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो मेरा मानना है कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे उच्च न्यायालय के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।